कि कि Hello friends कैसे सब लोग उमीद करता हूँ आपसाइब अच्छे सैं। आपने थननेल देखा और देखकर समझ गहे होँए। आज हमारे पास जो प्रोडम है नेट्वर्क सेक्शन जी हमाँ नेट्वक सेक्शन में प्रभ्लम हैं कैसे । को find out करना है कि सारा चीज इस वीडियो में बताऊंगा मैं Redmi Note 8 Pro handset है और इस handset में friends problem यह है 2G और 3G network तो चलता है बट 4G network नहीं आ रहे है जिया friends हो सकता है fault बहुत बड़ा मिले या फिर हो सकता है fault बहुत ही छोटा मिले आज के इस वीडियो में friends में आपको सिर्फ voltages और GR चेक करना यह आपको सिखाऊंगा DSO के साथ RFFE clock data कैसे चेक ही जाती है अगर आपको सीखना है तो नीचे comment जितने ज्यादा comment आएंगे उतना ही जल्दी में वीडियो अपलेट करूँगा चाहिए किसी भी mobile में 4G हो या 5G हो आप network section के clock data supply को चेक कर सकते हैं होता क्या है friends अगर आपको proper knowledge नहीं है अगर आपके पांदा DSO नहीं है तो आप RFFE clock data की frequency को चेक नहीं कर सकते हैं या तो औसकिलूस को बंटिमेटर चाहिए या फिर आपके पास DSO चाहिए चाहिए वो किसी भी कंपनी का हो रीगॉल का हो या या यूनिट का हो या फिर किसी अधर कंपनी का हो आपके बाद DSO होना बहुत जरूरी है अब एक चीज़ यह बता दूं friends क्या DSO का है DSO का इस्तेमाल करना टेकनेशन के लिए जरूरी है क्या यह या नहीं है यहां भी friends मैं आपको बता दूं DSO एक नंबर का बेकार प्रोडक्ट है DSO का कोई इस्तेमाल नहीं है मोबाइल की लाइन में कोई DSO का का काम नहीं है DSO एकदम बेकार है 20-30-40-50-000 का रिगॉल का अभी DSO औक्सकिलोस को मिल रहा है पुरा वेस्ट मनी है friends पुरा पैसा बेकार है DSO लेने की कोई ज़रूरत नहीं है DSO आपका सारा का सारा पैसा वेस्ट कर देगा और कुछ टेग्निशन इसकेमेटिक डाइग्राम बेकार है इसकेमेटिक के थुरो आप काम नहीं कर सकते इसकेमेटिक आपको नहीं लेना चाहिए दोस्तों यहाँ पे कोई भी अपने आप पर ना ले मैं बस ऐसे स्टुडेंट को समझा रहा हूँ कि ऐसा मार्किट में चल रहा है तो friends क्या वाक्षे में DSO बेकार है क्या सरकीट डाइग्राम पूरा का पूरा जीरो है या फिर वितार DSO भी काम कर सकते या वितार इसकेमेटिक डाइग्राम की भी आप काम कर सकते तो यहाँ पे मैं आपको वीडियो शुरू करने से पहले बता दू friends आपने ये कहावाद सुनी होगी आपने आपने खावाद सुनी होगी ऐसा ही आजकल इंटिट्यूट में चल रहा है या फ्रेंट्स मार्किट में बहुत सारे ऐसे ने ने मार्किट में लोग आ चुके हैं जिसको प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो वो कह देंगे DSO बेकार है जिसको प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो वो कह देंगे जटाइक बॉक्स बेकार है जिसको प्रॉपर नॉलेज नहीं है तो वो कह देंगे बॉर्णियो बेकार है जिसके पास प्रॉपर नॉलेज नहीं है वो कह देंगे DC machine से कोई काम नहीं होता है DC से कोई shorting नहीं निकाली जाती जिसके पास proper knowledge नहीं है वो कहें देंगे कि multimeter वेकार है without multimeter हम हर mobile बना सकते तो ऐसे market में बहुत सारे लोग आ चुके फ्रेंड जिसके पास proper knowledge नहीं है दोस्तों यहां पर मैं आपको बता दूँ DSO अगर चलाने अगर आपको नहीं आता है तो नहीं आता है बताए DSO बेकार है यह मत बताए 50,000 का DSO आ रहा है तो 50,000 का जब DSO है इतना महेंगा जब वो है तो उसका कुछ तो उसके इंदर कुछ तो उसके अंदर खाविलियत होगी कुछ तो उसका फाइदा होता होगा technician भायों को अगर आपको knowledge नहीं है तो सिदा सिदा student को बता दीजिए कि मुझे knowledge नहीं है मैं नहीं सिखाता हूँ DSO कोई बात नहीं दोस्तों यहां पर आपको बता दू तो DSO इतना बहत्रीन प्रोडक्ट है मुबायल के अंदर आप काफी सारी चीजें चेक कर सकते हो CPU बार-बार खोलने का जरौत नहीं पड़ेगा आपको जिहां फ्रेंग्स नेटवर्क सेक्शन में अगर आपके पास proper knowledge है DSO की तो CPU खोलने की जरौत नहीं है radio off आ रहा है CPU open करना है के नहीं करना है दोस्तों no service आ रहा है CPU open करना है के नहीं करना है proper knowledge होगी तब ही आप काम कर पाएंगे graphic नहीं आ रहा है CPU रिवाल मारे या graphic IC पे काम करे knowledge है DSO की तो आप CPU नहीं खोलेंगे light नहीं आ रही है graphic नहीं आ रहा है network नहीं आ रहा है audio नहीं आ रहा है आपके touch काम नहीं कर रहा है fingerprint काम नहीं कर रहा है sensors काम नहीं कर रहे है जहां जहां पे I2C, I3C, SPI protocol जाता है SPMI जहां पे होता है अगर आपके पास DSO है तो आप signal चेक कर सकते हैं अधरवाद GR GR लेंगे दोस्तों डायोड वैल्यू चेक करते हो hem ओम प्लकर चेक नहीं करते हो ही करकते हो तो हूट टेस्टिंग नहीं करते हो अगर Au टेस्टिंग और कुल टेस्टिंग कर लेते हो तो वहां पर आपको जो हमारी analog यहीग चीज़ है अगर आपको radio off सर्विस radio on सर्विस रेडि़ियो अनॉसर्विस बनती है रेजिस्टर नहीं और रही है लिस्ट ही नहीं बन रही है एमेर्जेंसी कॉल है लो नेटवर्क है वीक नेटवर्क है 2G, 3G तो काम कर रहा है 4G काम नहीं कर रहा है यह अगर प्रॉपर सीखना है तो मेरा ऑनलाइन कोर्स जोइन कर सकते हैं 20 तारीक 20 सेप्टमबर से मेरा क्लास है फ्रेंड 4G और 5G का नेटवर्क सेक्शन बहुत ही सब्सक्राइब का हमारा एप्लिकेशन के साथ वीडियो मिलेंगे वीडियो कोर्स प्री मिलेगा एडवांस लेवल बेसिक्स से लेकर के एडवांस तक आपको उसमें सीखने मिलेगा जिया फ्रेंस फीज ओनली 149 है जाकर 50,000 दे रहे हो किसी इंस्टूट में अभी मेरे पा आता हम इंस्टूट का इसा अभी दो-चार इंस्टूट चल रहे हैं बड़े आपको पता ही होगा तो लड़कों ने कहा कि सर हम आपके पास ही आते हैं हमको कुछ नहीं मिला वहां पर मैंने कहा भाई तुमारा तो वीडियो बनाए फोन बना करके मोबैल आपका बना करके उस इंस्टूट में आपका वीडियो बनाएं फिर आप क्यों सीखना चाहते हो तो का सर कुछ नहीं वह चार्जिंग का छोटा सा फलता वहीं वीडियो हमारा बन गया और हमसे रिव्यू ले लिया गया यहां पर आए जब दुकान पर तो कुछ काम करने आ नहीं रहा है हमक चीजे करना बताऊंगा आपको मोसी मिसो लाइन चेक करना बताऊंगा आपको कैसे चेक करना है यह आपको मैं बताऊंगा बहुत सारी चीजे होती है जो डिये से का इस्तिमाल करके आपको चेक करना है बीवी क्लाउग चैक करना है 32 कि अथ सुछ आपको चेक करना है आपको आनी चाहिए अधरवर्वाइस आपका मुबाईल बंद हो जाएगा जिए अ चलाना नहीं आता है कोई बात नहीं आपकों 맞아 नहीं करना और cur cœur मेरा ले लिजिये, teacher level का Cabal skillsbaum है यह जो आपको मैं बता रहा हुं इस डिशव महिलाएं आपके साथ सारे वीडियोस रएंगे एक बार अच्छे भी और देख लिजिए चार देख लिए जिए छे मेन आपके साथ रहेगा उसके बाद आपके पाद इतनी नौलेज आ जाएगी दुबारा किसी इंसिट्यूट आपको जाने की ज़रत नहीं पड़ेगी डाइग्राम की नौलेज आपको इतनी डीप लेवल पर मिलेगी चार्जिंग सेक्शन, लाइट सेक्शन, टच, फिंगर प्रिंट, माइक, आडियो, पावर सेक्शन, सिंगल पावर, डबल पावर, टिपल पावर, नेटवर्क सेक्शन, 4G और 5G दोनों बताऊंगा आपको डैड बोबायल में बहुत डीपली नौलेज दोगा, CPU अक्टिवेट नहीं हो रहा है, तो क्या करना है, CPU की क्या-क्या requirement है, पावर इसी की क्या-क्या requirement है, चार्जिंग इसी की क्या-क्या requirement है, EMC और UFS को क्या चाहिए, RAM को क्या need है, क्या चाहिए, तभी वो जाकर काम करेग है, बिलकुल skip ना करें, अलागे RFFE clock data line में आज के इस वीडियो में नहीं बता रहा हूँ आपको, बस एक fault मुझे मिला था network section का, जिसमें बहुत ही हो सकता है, आपके लिए बहुत ही छोटी थी यह आपको जान का रही है, बट मुझे आपको समझाना है, ये वीडियो फ्र और जी नहीं चलेगा, ये मैं यहाँ पर बताना चाहरू हूँ, और यह market में काफी जगा घूम के आया asset, आई सियां इसमें change हो चुकी है, सारी की सारी, फिर भी asset नहीं बना है, तो आपको लगेगा के fault तो बहुत छोटा सा है, fault छोटा सा है, लेकिन जिसको knowledge नहीं है, उनक network section को check कर सकते हैं, और क्या-क्या चीज़ों की यहाँ पर जरुवत पड़ती है, बाखी अगर आपको ये काम आता है, तो आपके लिए वीडियो नहीं है, ये मेरे उन प्यारे students के लिए है, जो fresher है, जिनको knowledge नहीं है, जिनको पता नहीं है, कैसे काम करना है, ये उनके वीडियो है, मैं प्रोसेस सारे शुरू से बताऊंगा, तो जुड़े रहे हैं मेरे साथ इन तक पुरा वीडियो देखिए, अच्छा लगे तो लाइक शेयर जरूर कर देना, पहला वीडियो है, काफी दिनों बात मैं फूल वीडियो डाल रहा हूं, चलिए फ्रेंड शु आपको बता दू, यहांपे 2 सिम इसमें डले है, एक सिम में नहीं आ रहा है और दूसरे सिम में नेट वर्क हुल है, तो ऐसा नहीं फंट दोनोव सिम भी वर्किंग हैं और दोनोव सिम चालू है, इसमें होता क्या है, जीओ का जो सिम वह वर्क नहीं कर रहा है, दो सर पह Laz है आपको दिकराओगा और similarities जाते हैं और सिन में जाने के बाद यहां पर देख सकते हैं पहला संथ है और दूसरा स्थिम ऐटल का यह इसमें, यहां पर नेटवर्क आ रहे हैं, जैसे की आप देख सकते हो यहां पर आर जिए और जिए में रगल्र नहीं हो तो देख सकते हैं मैनुवल सच करते हैं तो यहाँ पर इस तरीखे का मेसेज आ रहा है टन आफ कि मोबाइल डाटा वी भी टन आफ आटोमेंटिकल इस तरीखे से यह सर्च कर रहा है तो 4G नेटवर्क का ना तो प्रवेडर इसमें लिस्ट बनेगा ना तो यह रिजिस्टर होगा ना तो अक्टिवेट होगा यह 4G नहीं आ रहा है इसमें जीओ का जो है नहीं चल रहा है यहां पर बैक कर देता हूं और हम आपको फ़ुने बता दूझ और यह के यह सार्च कर रहा हूं कि Todse इसमें पर बदरिक दिन्न पहर दिख सकते हैं नेटवर्ट को दिखरा हो गा है कि इसमें बेटवर्डेकन वगर नहीं लगा है हलाकि है तो इसको भी सार्च कर लेते हैं और देखते नहीं हो आपको पता होगा प्रोवाटर लिस्टी जो होता है जो सिम हम डालते हैं उसके यहां पर बैंड बनने चाहिए जो जो भी आजपास फ्रिकंसी होती है उसको सच करके यहां पर बताता है जैसे जीओ हो गया एटल हो गया आईडिया वोड़ाफोन 2G 3G बैंड हाइब लो इसमें भी चेंज करके चेक करेंगे कि यहां पर बनती है कि यहां पर सिल्फ और आ रहे है ूपर बैंड का प्रोब्लम आ रहा है यहां बार चले जाते हैं और यहां से हम ले ले लते हैं अब यहां पर वैने ऑप बार करता हूँ और किया यहाँ पर हमारे टूजी के बेंड की जो रहते हैं टि यह इक यह श्कृऊनों आपको मोबाल में डायर्क्ट जाकर काम नहीं करना है FRIENDZ मोबाल खोलने से पहले बहुत सारी चीजा चेक करना है आपको इसाइपको आइडिया काफी सारा आइडिया मिल जाते हैं किस एरीये में आपको काम करना है यह मैं हिंट दे रहा हूं FRIENDZ डिटेल में live 20 September से मेरा class है उसमें बहुत deeply बहुत detail में मताता हूँ कि कौन से section में काम करना है मोबाइल खलने से पहले आप काम कर सकते हैं radio off है या radio on है यहाँ पर 2C का मैंने जाहां पर select किया है आइडिया देख सकते हैं एटल आइडिया और सेलवन तीनों का यहां पर बैंड आ चुके हैं 4G का नहीं आ रहा है था आपने नोटिस किया होगा तो यहां पर फ्रेंट्स फिर से मैं वापस से जाकर के 4G में सेलिक कर देता हूं तो फ्रेंट्स यहां पर आपको पता ही है अब ऐसे में कस्टमर ने फ्लैशिंग भी करा ली है इसमें क्योंकि कोई डाटा इसमें वाट्सप वगरा कोई नहीं है कि अलरी फ्लैश करा चुके हैं इसके अलावा जितनी आइसी हैं यहां पर देख सकते हैं नेटवर्क सेक्शन है वह आते हैं पावर ऐसी से यह हमारे टेकनेशन भाइयों को नहीं पता है और जो इस्ट्वर्क में पढ़ा रहे हैं अब लेटेश जो सेट आ रहे हैं 5G के मीडिया टेक चिपसेट में उस में आपको मीडिया टेक में भी मिलेगा एपीटी मड्यूल जिहां फेंड्स नया अपडेट है सीख लीजिए क्योंकि वहाँ पर पैसा देकर आ रहे हो आप लोग 40-50 रुपे शायद वो लोग नहीं बताए होंगे आपको मेरे पाउस का डाटाशीट तक बना हुआ है मैं इस्टुडेंट को देता हूं दो-दो एपीटी पावर मिलेंगे जिहां फेंड्स 3-3 एपीटी पावर मिलेंगे अभी तक आप ने एक एपीटी देख आये कौलकं में छोटा सा आता है बारा बॉल का अब नए अप्टी पावर मैं आपको बताऊंगा मेरे कोर्स में जिहां फेंड्स मेरी ऑप लिए अप क लेश्ट ले सकते हैं आप बहुत सारे कॉपि करें गें हैं वी सर्थ करें या इसी काफी सारी चीज़ें होती जो मैं हाइड रखता हूं मैं इस्टुडेंट को देता हूं क्रेम निकालता है पैसा देता है एक भरोशा करता किसी एकल पर करते हैं और देखते हैं क्या फाल्ट है क्यों इसमें फोर्जी काम नहीं कर रहा है अभी मैं आपको बता दूँ अगर बिल्कुल भी बैंड नहीं बनते हम पहले चेक कर लेते के रेडियो आफ है या रेडियो आउन है या फिर आपके मुबाइल में क्या प्रॉब्लम है क्या चेक करना है और बेजमेंड है के नहीं है वह आपको कब चेक करना है इस सारा चीज में लाइव ऑनलेन क्लास में दूँगा आपको बीस तारीक से क्लास है भूलियेगा मत बहुत कम फीज दे रहा हूं पंदरा हजार रुपे 14 टीवल नाइं जुड़ जाए अधर पड़ेगा एक महिना दुखान बंद करिए वो पचाहजार दुखान का पचाहजार लाग रुपे आपके जाएंगे उसके बावजूत भी टीचर ने सिर्फ थियोरी में लिखा लिखा कर आपको भेज दिया और कॉंटर पर आके बैटने के बाद काम करने जब नहीं आपको तब मुझे मत बताना कि पहले नहीं बताया था भीया मैं तो पहले बता रहा हूँ आपको के सोच लीजिएगा जा रहे हो रूम नहीं जम रहा है खाना नहीं जम रहा है और वहां का एट्मोस्फियर नहीं जम रहा है टीचर को कुछ पूछते तो डाटता है घुसा करता है बार बार बताता नहीं है एक बार बताता है चला जाता है उसके बाद लेकर सारे नहीं बताएंगा तो टीक है तो चलिए कूल टेस्टिंग कर लेते हैं फिर हो टेस्टिंग करेंगे कैसे करेंगे कुल टेस्टिंग यह टायलो करना होगा जी आदर वाइस सब में एक और 4 और 5 में आपका जो है RFFE clock data आता है 5 और 6 में clock data आता है 4GPA वे यह पता है तो regular आप चेक कर सकते हैं लेकिन इसके अलावा बहुत सारी चीज़ें चेक करने होते हैं नेटवर्क सेक्षन में आपको RF clock चेक करना होता है जियां फ्रेंट्स नेटवर्क सेक्षन में आपको बेस्बंड की सारी RXTX की लहने चेक करना होती है CPU की RXTX की लहने चेक करना होती है voltages चेक करने होते हैं जियां फ्रेंट्स बहुत जगह से बेस्बंड अन्नोन हो जाता है आपका सारा चीज़ बताऊंगा class के अंदर फिर्व रिवाल मार रहे हो HDR फाइल डाल रहे हो बेस्बंड की आप QCN डाल रहे हो फिर भी solve नहीं हो रहा है CPU रिवाल कर रहे हो solve नहीं हो रहा है कहां से होगा आपको पता भी तो होना चाहिए कहां कहां से आपको चेक करना है चलिए पहले कूल टेस्टिंग कर लेते हैं बहुत छोटा दा फाल्ट है पर समझाना मेरा मकसद है आपको step by step guide करना है वीडियो बहुत छोटा बना सकता हूं मैं यह मेरा वीडियो उन students के लिए जो proper सीखना चाहते हैं हो सकता है यह वीडियो हमको मिल जाएगा शायद diagram भी है इसका तो diagram के थिरों मैं बताऊंगा hardware solution के थिरों बताऊंगा वीडियो skip मत करिए वीडियो forward करके मत देखिए एक बार देख लिजी अच्छे से आपको समझ आ जाएगा और बहुत deeply सीखना है नेटवर्क में यह एक मैं बस आपको बता रहा हूं कि बहुत दिन हो गया था है मेरे पात नेटवर्क का कोई phone मिल नहीं रहा था हाथ को मुझे काभी तरह सेट आ रहा है डेट कंडिशन में आ रहे हैं और इतना टाइम भी नहीं मिल पा रहा है यू 1 3 00S का RF IC होता है और यू 0 2 00S का 2GPA और यू 0 6 00S का 4GPA APT के लिए जो वोल्टेजिस आते हैं इसमें वो पावर इसी से आते हैं और यहां पर एक ऐसी लगा है यू S 0 4 0 1 यहां इसी को भी चेक कर लेते हैं DRX है या क्या यूज क्या है कि यहां फ्रेंड्स यह DRXIC होता है हमारा शायद आपको पता होगा अगर नहीं पता है तो वीडियो के description में लिंक दे दूँगा बहुत ही deeply मैंने explain किया है कि DRXIC diversity receiving signal के लिए होती है सिर्फ इससे signal input होते हैं output नहीं होते हैं इसके बारे में यहां पर जाके देख लिजिए हाई बैंड के यहां पर इन वरे सिगनल DRX के तो चलिए शुरू करते हैं यहां पर कैसे testing करें कहां पर जाएं क्या चीज़ें चेक करें step by step देखेंगे सारा चीज दीखिए इसका hardware solution भी मैंने यहां पर open करके रखा है यह देख सकते हैं यह इसका hardware solution है जैसे कि आप देख सकते हैं यहां पर तो step by step सारा चीज़ चेक करेंगे आप भी पूरा वीडियो एंट्रक देखिए और समझिए चीज़ों को कैसे checking होती है क्या होता है तो अभी हमको चेक नहीं करना इसमें क्योंके फ्रेंड्स इसमें अल्रेडी network आ रहे हैं मतलब हमारा क्लाग डाटा ओक्के हैं तो कुल टेस्टिंग करेंगे होट टेस्टिंग करें कि हमारे जो आप देख रहे हैं यह हमारा यहां पर कुछ काम भी किया हुआ है जैसे आप देख पा रहे होंगे और यहां पर यहां पर तो यहां पर हम सब्सक्राइब कर लेते हैं यहां पर बोल्ंटेzes आते हैं 1.8 वी अयो का व्ल्टेर जाता है जो कि हमारे के लिए होता है और दूसरे आता है वी फटीय बैट यहां पर हमको कहा मिलेग के कैप्टैर पर मिलेगे तो उसके लिए हम डाइग्राम फालो कर सकते हैं हमारे पास डाइग्राम यहां पर है इसके àप इसके अलावा 5 और 6 पे clock data आना चाहिए, 7 नमबर पे VIO आना चाहिए, 22 नमबर हमारा एंटेना के साथ जुड़ा होता है, तो यह आपको इसमें से हम हम चेक क्या करेंगे, हमको clock data तो चेक करना है नहीं क्योंकि अलड़ी है 2G, 3G work कर रहा है, सिर्फ 4G work नहीं करना है, और 4G म हमारा mobile radio off हो जाएगा, बट इसमें हमको clock data नहीं चेक करना है, हमको यह दो voltage चेक करना है, 9 और 10 पे हमको कितना मिलना चाहिए, VBAT का voltage, VBAT पे कितना होता है हमारा 3.6 से 4V, और दूसरा 7 नमबर पे 1.8 voltage चेक करना है, यह वाले voltage हमको battery लगाने से मिल जाते हैं, और यहाँ प पहले हम start number पे हम cool testing कर लाएं, क्योंकि अभी mobile हमारा बंद है, तो cool testing करने के लिए हमको इस वाले capacitor पे जाना है, C0206, C0206 layout में जाएंगे, और चेक करेंगे, control भी डालेंगे, next करेंगे, तो हमको C0206 यहाँ पे मिलता है, 2GPA के just नीचे, यह वाला capacitor जो के इना ने यहाँ चोटा सा capacitor बदाया है, यह देख सकते हैं, यह वाला capacitor पे हमको GR चेकरने, जहाँ पर 1.8 का उल्टे जाना चाहिए, साथी साथ, 200, 200, 300 के आसपर value मिलने चाहिए, तो यहाँ पर हम चेकर लेंगे, तो यहाँ पर देख सकते हैं, 200 से 200, 200, 300 के आसपर 285 GR मिल रहा है, और दूसर चेकर सकते हैं, 280 के आसपर OKGR है यह, अब आम नेक्स्ट चेक करेंगे VBAT का GR, जैसे के VBAT का GR चेक करने के लिए यहाँ पर आ जाएंगे, और VBAT हमारा, मैं diagram और hardware solution, दोनों को साथ में लेंगे चल रहा हूं, आपको easily समझ आ जाए, इसका diagram नहीं है, आप उसका hardware solution यूज़ कर सकते हैं, तो VBAT हमारा 910 पर आना चाहिए, तो C080208, तो C0208 जो है हमारा, चलिए यहाँ पर आते हैं, तो यह वाला आपको, यह कोने का जो capacitor दीख रहा है, 0208, अगर मैं hardware solution में बताओं आपको, तो यह वाला, देखिए, सारे के सारे मिलकर है इसमें, तो हम एक पहले हम एक पहले पर चेक कर लेते हैं, कितना जीर आ रहा है, यहाँ पर भी 200, सिर्फ 300, 300 के असपास जीर आना चाहिए, तो यह देख सकते हैं, 300 के आसपास हमको, जीर मिल रहा है, मतलब यह लाइन भी यहाँ पर यहाँ पर आता है, तो सेम जीर मिलेगा, और second side हमको 00 मिलेगा, है तो जैख सकते हैं हमारा स्ट और सब्सक्राइब इस लिए अवThe five चेक करो ऑनिने के लिए यहां पे यांप यहाँ से चैशे के 4G PA का नंबर है हमारा U0600 तो डाइग्राम में आते हैं U0600, control भी डालते हैं अभी वाला जो है U0200 है तो 4G PA के पास चले जाएंगे यह आ गया हम 4G PA के पास तो सबसे पहले हमारा VIO, जिसको हम VEPP कहते हैं LTE, 4G के लिए इसका जो RFP clock data के लिए वर्क कराने के लिए voltage दिया जाता है क्योंकि external pull up अगर नहीं है इंटर्नल voltage दिये जाते हैं यहाँ पर, तो साथ नंबर में हमको capacitor मिलेगा 0605 तो layout में आते हैं 0605 कहाँ पर है चेकल लेते हैं एक बार तो जैसे के friends यह वाला लगा है यहाँ पर यह वाला दो capacitor है यह बीच वाला तो अगर मैं hardware solution में भी बता हूँ आपको तो 4G PA के पास यह देख सकते हैं यह तीनों भी आपको एक register और दो capacitor यहाँ पर लगे हैं तो यहाँ पर हम GR चेक कर लेते हैं हमारा VIO वाला यह देख सकते हैं voltage input output या IO voltage भी कहते हैं इसे digital voltage तो हम यह चेक करेंगे यहाँ पर तो capacitor पर GR चेक कर लेते हैं तो इसके बाद हम hot testing में voltage भी चेक करेंगे यहाँ पर register के इस पार देखते हैं तो value आ रही है वो ही value यहाँ पर आएगी और यह उपर का ground है तो नीचे side चेक करना है आपको 298 जेख सकते हैं वो ही value 286 यहाँ पर भी चेक करते हैं same 286 यहाँ पर भी चेक करते हैं same 286 मतलब 0 ओम्स का register है यहाँ से होकर किये साथ नमबर VIO 1.8 के लिए चला जाती है 1.8 चेक करने के बाद friends next चेक करते हैं VBAT voltage VCC जो होता है इसका APT voltage होता है जो के IC के collector में जाता है जैसे के IC के अंदर जो transistor होते है उसमें collector में यह voltage जाता है voltage collector हम जिसे कहते हैं VBAT का voltage हमारा यहाँ से आता है 0609 पर यह देख सकते हैं 8 तंबर पिन IC के जुड़ी हुई है और बास में इतने सारे एक, दो, तीन, चार capacitor यहाँ पे लगे हैं तो यहाँ पे 100 microfarad का capacitor लगा है तो के 50 volt capacity का है 10% प्लस मैनस tolerance होता है यह इसका size होता है के American है या कौन सा है capacitor तो उसके लिए 0609 को हम चेक कर लेते हैं कहाँ पे लगा है यहाँ पे हम पो VBAT voltage चेक करने हैं VBAT का voltage चेक करेंगे यहाँ पे friends यहाँ पे corner पे capacitor लगा है अगर hardware solution में भी देख ले हैं तो यह वाले पूरी की पूरी line में 4, 3 cap एक diode लगा है इसमें से कहीं पे भी आप GR चेक कर सकते हैं वही 200 से 3500 के असपास GR चेक कर लेंगे 4GPA के पास तो यहाँ पे भी आज चेक कर सकते हैं 500 के असपास GR आ रहा है यहाँ पे भी चेक करेंगे 500 के असपास GR आ रहा है यहाँ पे भी चेक करेंगे 500 के असपास GR आ रहा है डायोट चेक कर नहीं जरूर नहीं corner पे चेक कर सकते हैं इससरी कर से अब मैं आपको बता दूँ फ्रेंट्स हम जियार तो यहां पर चेक कर लिए अब एक और वोल्टेज है और एक और है हमारा वोल्टेज जो के APT पावर का वोल्टेज जो के यहां पर आएंगे हम PMU के नाम से VPA PMU 4G में आपको यह वोल्टेज देखने को मिलेगा 4G PA तो यहां पर चेक करना है यहां पर चेक करना है यह देख लेंगे तो यह जो लगा है आपका 4G PA के इस साइड में भी हम यहां पर चेक कर रहे थे हैं तो राइट साइड में पहला यहां पर आ जाएंगे हार्डवेड सलुशन में भी यह देख सकते हैं 4G PA के 29 30 और 2018 पिन होते हैं तो इस केपसिटर पर जिया चेक कर लेंगे इसका भी जियार वैसे ही मिलेगा आपको तो यहां पर हम चेक करना है यहां पर देख सकते हैं तो अब एक चीज बता दूं हैं यहां पर A जार को हमारे सारे प्रॉपर है सारे सही है कोई प्रॉब्लम नहीं कोई इस्ट नहीं है बड़ यहां पर एक चीज यहां पर CR आयां यह बिल्कुल मतसम्ता है 강ाट च्यार यह वह सकता याuffy घी-बैट का-चीयाः हो या फिर हो सकता है वह digit वह सकता इसका वुप्ये का जियार हो उक चेंख नो करेंगे अभी बसक्रानि क्षों करके नो को हैंटसट को व्प्याफा तो यहां पर में बैटरी लगा ले रहा अब लेते हैं और लगा करके अभी हम चेक करेंगे तो अचलिए पर ए altar को ली चेक अब हम और आचुक अछा जाएए तो हम भी हैस्फ करेंगे लेकर करें यह सब्सक्रार सकते हैं तो अभी अभी है है Redmi Note i Pro इस लिए वोल्टेज वहीं पर चेक करेंगे जहां पर हमने अभी टेस्टिंग की थी यहां पर हम चलिए तो यहां पे voltages चेक कर लेते हैं एक बर 4GPA और 2GPA के पास भी मैं voltages चेक कर के बता देता हूं आपको तो voltage चेक करने के लिए हमको जाना है DC voltage में चलिए सबसे पहले हम 2GPA के voltages चेक कर लेते हैं यहां पर यहां पर एक हम 4V VBAT का चेक कर लेते हैं दूसरा हम यहाँ पर VIO चेक करते हैं तो उसके लिए हमको black ground करना है और red से यहाँ पर चेक करना है ठीक है तो चलिए मेरे पास 2 पिनफे हैं भी यहाँ पर चेक कर लेता हूं तो सबसे पहले हम यहाँ पर VBAT check लेते हैं तो यहाँ पर सकते हैं friends 3.5 3.6 आ रहा है तो यह हमारा विबैट का व्ल्टेज है उसके बाद यहां पर विया यह चेक करना है और दूसरा आपको यहां पर पर फास शारे वोल्टेजर चलते हैं फोरजीप पर चेक करने होते हैं एक हमारा विया यहां आता है दूसरा हमारा वि यहां पर हम सबसे पहले यहां पर चेक कर लेते हैं यहां पर लगा लेता हो jak जिए सकते हैं 1.8 हमारा प्रोपर मिल रहा रहा है कोई रिकत नहीं है चाहे आप चाहे इस पर कौने पर चेक कर लो तो वह और यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर वापस आया हो सकता है क्या कारणे भी बताऊंगा मैं आपको सबसे पहले यहां पर भी बैट चेक कर लेते हैं बड़े केपसिटर पर तो यह वाला बड़ा केपसिटर जहां पर जहां पर मिल रहा है अगर मैं आपको बताओं यहां पर कोई भी वोल्टेज हमको नहीं आ है मतलब यहाँ पर हमारा जो है चार वोल्ट का मिसिंग है जैसे कि आप देख सकते हैं और यह बना क्यों नहीं वह भी बताऊंगा मैं यहाँ पर देख सकते हैं इन दोनों मेंने किरम चेक कर सकते हैं देख सकते हैं यहां पर पर ली चार वोFF आ रहा रहा है और उसके बाजू में है तो यहां यहां पर दोनों जगापर आपका वोल्ट राना चाहिए योहां देख सकते हैं चार वोल्ट यहां पे भी आ रहा है और लिचे भी आ रहा है मतलब यहां पर जो मिसिंग है भी यहां पर हमारा वीबैट मिसिंग है अब मैं आपको बता दू यह यह मुबाइल बना कि नहीं होगा प्रॉपर नॉलेज ना होने के कारण इसमें फ्रेंट्स 29 जो नौलेज चेक किया होगा तो उनको पता नहीं यह लिखते नहीं है यह लोग तो जो प्रॉपर बंदेर नहीं होते हैं इसको समझ लेंगे इसको व्यायज बना दिया हो सकता है उन्हों इसको चेक नहीं किया अभी हम करने क्या वाले Friends, यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा battery connector होता है, battery connector के आज़ पास में जहां भी हमको VBAT voltage मिलते हैं, वो हम यहाँ पर इसको jumper कर देंगे, या नहीं तो आपके पास जो VPA का voltage आ रहा है, इस voltage को आप यहाँ पर jumper कर सकते हैं, करते हैं एक बार हम जंपर कर लएते हैं और उसके बार चेक करते हैं कि हमारा सुल्ब होता है यहां पर चेक कर लेते हैं एक बार अगर आप चाहों तो को यहां से जंपर ले करके आप यहां विबैट को दे सकते हैं यहां नहीं तो बैट्टी कनेक्टर पर चेक कर लेते हैं हम विबैट हमारा कहां पर है तो चलिए यह हमारा विबैट है इसको चेक कर लेते हैं यहां से यहां तक यह देख सकते हैं को यहां पर नहीं है मतलब कि यह track हमारा यहां से यहां तक proper नहीं है जोude show कर रहा था ऑट यहिए का जियार कर रहा था। Durham के साथ check करें आप तो – friends यहाँ पर आपको जियार की value मिलेंगी और यहां से पर चेक करना कोई है कोई यहां पर आपको voltage footage नहीं आरहा है मिल तो हमें तक चेक करेंगी यहां से कॉईंट ट्राक में लिए आहां से करके की करते हैं सब्सक्राइब थोड़ा है सां तो फ्लक्स लगा देते हैं थोड़ा सा लगाना है आपको कि आ अई कि दुफर्य वईर्ट ले लेते हैं झाल झाल तो चलेए फ्रेंड्स देख सकते हैं जमपर हमने लगा लिया है और अभी इसको हम आउन करेंगे और आउन करके चेक करेंगे तो आउन करने के लिए पावर की प्रेस कर लेते हैं इसे कि आपको दिखरा होगा और अभी हम इसमें दिखेंगे हमारा यह problem success होगा कि नहीं हुआ है यहां आरे फेसी पे हमने काम नहीं किया है क्योंकि आपको पता है इसमें 2G और 3G network आ रहे हैं आपको कैसे चेक करना है यहां पर देख सकते हैं और एटर इंडिया यहां पर देख सकते हैं एक बर बता दू आपको देख सकते हैं 4G वोल्टी आ चुका है हमारा और मवाइल मदरबोर्ड भी आपको यहां पर दिखा दूँ जो जंपर हमने किया है देख सकते हैं तो फ्रेंड्स हमारा प्रॉब्लम नेटवर्क का सॉल्व चुगा है इसके अलावा फ्रेंड्स बहुत सारी चीछे आपको चेक करनी होती है इस वीडियो में मैंने आपको एक छोड़ा दा फाल्ट था इसमें मैंने बताया है अरे इसली चेक नहीं कर सकते हैंगर आपके पाऌज ड आपका हैंजी चेक करनी है वात दो कीसे चेक अगर बता होनी चाहिए बहुत आपका हैंसर वापस जाता रहेगा दोस्तों एक मेरे पास काफी दिनों से ऐसे नेटवर्क का फाल कर वीडियो आ नहीं रहें अदर्वाइस मैं आपको नेटवर्क सेक्षन के टॉपिक से बहुत सारे वीडियो जो है आपको लेकर आओंगा और जिसमें बहुत सारे सब्सक्राइब होते हैं इसमें दिसमें जाते हैं यहां से निकाल दोगे तब यहां पर यह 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 उए यहां पर पोपन हो जाएगी यहां पर कोई भी वैलू नहीं मिलेगी आपको तो आपको इसी निकाले बगएर आपने देखा हमने हॉट टेस्टिंग से इसको बनाया है जिया आफेंस कई बार आपको व्यार्च नहीं मिलेंगे कई बार आरे अर्फ फी क्लॉट डाटा खराब रहे होंगे कई बार आईसी खराब होगी कई बार वीपिए प्याइज प्रोसेस होता है अच्छे से आपको अगर सीखना है तो मेरा online class जोएन कर सकते हैं जिसका 10 दिन मैं live classes ले रहा हूं 20 September से और आपको अगर से इसके साथ friends whatsapp का भी support मिलेगा और 6 महिना मेरा application आपको मिलेगा play store में आपको mobicare के नाम से आपको application मिलेगा वो आपको मैं link दे दूँगा आप download कर लेंगे उसमें काफी सारे वीडियो से रहेंगे जिसको देखकर कि आप आप revise कर सकते हो उसमें component और line tracing, fault finding, schematic की knowledge, DSO की training, DSO की live video दोगा कैसे DSO चलाना है RFFE कैसे check करने, network section में DSO का क्या काम है, audio में क्या काम है, ringer में क्या काम है, mic में क्या काम है, touch में क्या काम है, dead mobile में क्या काम है बक सब्सक्राइब बन रहे की नहीं बन रहे है, देखना है आपको, switching हो रहा है कि नहीं हो रहा है के पास, megahertz चेक करने, kilohertz चेक करने है, बहुत सारी चीज़े चेक करनी होती है, class में, यह हम friends, application में आपको सारे वीडियो मिलेगे, चले वीडियो अच्छा लगा तो लाइक क पिटिंगी class में, वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक करें, शेयर करें, थैंक यू very much friends